हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज इस वीडियो में ज्ञान बिंदु जीएस एकेडमी का बिहार पुलिस का प्रैक्टिस सेट नंबर नाइन देखने वाले हैं। बाकी सब जो पहले मैंने करवाया था प्रैक्टिस सेट वन से लेकर के एट तक आप लोग को प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन दिया गया, सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। हेरोडोटस हेरोडोटस के पुस्तक का नाम है हिस्टोरिका। हेरोडोटस के पुस्तक का नाम क्या हो जाएगा? हिस्टोरिका। टॉलमी के पुस्तक का नाम है भारत का भूगोल। प्लिनी के पुस्तक का नाम है नेचुरल हिस्ट्री और मेगास्थनीज के पुस्तक का नाम क्या है? इंडिका है। एक बार फिर से मिलाते हैं। हेरोडोटस के पुस्तक का नाम हिस्टोरिका, टॉलमी के पुस्तक का नाम भारत का भूगोल, प्लिनी का पुस्तक नेचुरल हिस्ट्री और मेगास्थनीज ने रचना किया था इंडिका का। इसका राइट आंसर एक चार तीन दो, I mean option number B हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है टू, निम्नलिखित में आग का आविष्कार पूरा पाषाण काल में हुआ। जी बिल्कुल, आग का आविष्कार कब हुआ था? पूरा पाषाण काल में हुआ था। वही पहिया का आविष्कार किस कालखंड में हुआ वो बताना है। पहिया का आविष्कार किस कालखंड में हुआ था? यह हुआ था नवपाषाण काल में, option number A. Question number three, दक्षिण भारत में स्थित एकमात्र महाजनपद कौन था? सोलह महाजनपद, जिसकी चर्चा बौद्ध साहित्य अंगुत्तर निकाय और जैन साहित्य भगवती सूत्र से जानकारी मिलती है। तो दक्षिण में एकमात्र महाजनपद था, वह कौन सा था? यह हो जाएगा अस्मक। अस्मक की राजधानी कहाँ थी? तो यह पोटला। अस्मक का राजधानी पोटला या पोटली, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर है फोर, गुलाम वंश से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। गुलाम वंश से संबंधित कथनों पर विचार करिए, कौन से कथन हैं जो सही दिए गए हैं? देखते हैं। गुलाम वंश की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने बारह सौ छह ईस्वी में किया था। जी हाँ, गुलाम वंश मामलक वंश जिसे कहते हैं, गुलाम वंश को क्या कहते हैं? मामलक वंश, दास वंश कहा जाता है। बारह सौ छह ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था। जी हाँ, गुलामों को फारसी में बदगा कहा जाता था, यह भी सही है। गुलामों को फारसी में बंदगा कहा जाता था। मैं आप लोग को मीडिएवल हिस्ट्री करवा दूंगी। कुतुबुद्दीन ने अपना राज्याभिषेक चौबीस जून बारह सौ छह को करवाया था। चौबीस जून बारह सौ छह को अपना राज्याभिषेक कुतुबुद्दीन ने करवाया था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी राजधानी लाहौर में स्थापित किया था। जी बिल्कुल, लाहौर में स्थापित किया था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार की नींव डाली थी। जी हाँ, नींव डाली थी, लेकिन इसे पूरा किसने करवाया था? तो इल्तुतमिश ने। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, उपरोक्त में से सभी कथन है जो सही दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर है फाइव, विजयनगर साम्राज्य वंश प्रणाली क्रम बताना है। मैंने कई बार कई बार आप लोगों को बताया है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में की गई थी। हरिहर एवं बुक्का के द्वारा। राजधानी कहाँ थी? तो हो जाएगा हम्पी। हम्पी कौन से नदी के किनारे? तुंगभद्रा नदी के किनारे। तुंगभद्रा नदी के किनारे। इसका राइट आंसर बताइएगा। विजयनगर पर टोटल चार वंशों ने शासन किया था, याद रखिएगा। स से संगम और स से सालू, संगम सालू, संगम सालू, उसके बाद तुलु और अरावीडु। स वाले को आगे ध्यान रखिएगा, आगे संगम, उसके बाद सालू, उसके बाद तुलु और कौन सा हो जाएगा? अरावीडु। सर्वाधिक शासनकाल किसका था? तो संगम काल का था, संगम वंश का था। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। संगम, सालू, तुलु और अरावीडु। कृष्णदेवराय का संबंध किस वंश से था? तो तुलु वंश से था, ये भी ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन नंबर है सिक्स, गलत सुमेल का चयन कीजिए।
सूची वन, सूची दो दिया गया है। मैंने कई बार अकबर से संबंधित डेट को बताया भी है। दीन ए इलाही धर्म की स्थापना किसके समय हुई थी, कब हुई थी? तो पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में, पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में। इलाही संवत की स्थापना पंद्रह सौ तिरासी में हुआ था। इलाही संवत की स्थापना, राजधानी लाहौर स्थापना पंद्रह सौ पचासी हुआ था। पंद्रह सौ बहत्तर तिहत्तर में राजधानी किससे बनाया था? तो आगरा को। इबादत खाने की स्थापना पंद्रह सौ पैंसठ में नहीं किया गया था और यही क्या है, गलत दिया गया है, ऑप्शन नंबर डी। इबादत खाना की स्थापना हुई थी पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में, पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में, पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में। आप लोग कमेंट करके बताएंगे इबादत खाना सभी धर्मों के लिए कब खोला गया था, सभी धर्मों के लिए इबादत खाना को कब खोल दिया गया था, आप लोग कमेंट करके बताएंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन, मुर्शिद कुली खां के बारे में कौन सा कथन सत्य है? मुर्शिद कुली खां के बारे में जानते हैं, इसने अपनी राजधानी ढाका से मुर्शिदाबाद स्थानांतरित की थी। बिल्कुल, ढाका से मुर्शिदाबाद को स्थानांतरित की थी। इसने इजारेदारी प्रथा प्रारंभ की थी। खेती के लिए अग्रिम कर्ज जिसे तकाबी ऋण कहा जाता था कृषकों को प्रदान किया। जी हाँ, ऐसा ही दिया गया है। नेक्स्ट है उपयुक्त में सभी, इसका right answer I think option number D ही होना चाहिए और राइट आंसर ही है। क्वेश्चन नंबर देखते हैं एट, एक और फिर से इसे देख लेते हैं। इसने अपनी राजधानी ढाका से मुर्शिदाबाद स्थानांतरित की। जी हाँ। इजारी प्रथा प्रारंभ की। जी हाँ। खेती के लिए अग्रिम कर्ज जिसे तकावी ऋण कहा जाता था कृषकों को प्रदान किया, ये भी सही दिया गया है। क्वेश्चन नंबर है एट, किस युद्ध के उपरांत पंजाब का ब्रिटिश शासन में विलय हो गया? किस युद्ध के उपरांत पंजाब का ब्रिटिश शासन से ब्रिटिश शासन में विलय हो गया? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर, किस युद्ध के उपरांत पंजाब का ब्रिटिश शासन में विलय हो गया? मेरे ख्याल से इसका राइट आंसर होना चाहिए। दिया गया है सी, दिया गया है ऑप्शन नंबर सी, लेकिन मेरे ख्याल से इसका राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी, द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध के समय। द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध कब हुआ था? तो डलहौजी के समय हुआ था, अठारह सौ अड़तालीस उनचास में हुआ था और अठारह सौ उनचास में ही पंजाब को विलय कर लिया गया था। इसलिए मेरे ख्याल से इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, बी होना चाहिए। हालांकि इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी दिया गया है, आप लोग भी कमेंट करके बताएंगे इसका आंसर क्या होना चाहिए। वही प्रथम आंग्ल सिख युद्ध का हुआ था अठारह सौ पैंतालीस छियालीस में हुआ था, अठारह सौ पैंतालीस छियालीस में, और द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध कब हुआ था? तो हुआ था अठारह सौ अड़तालीस उनचास में। क्वेश्चन नंबर है नाइन, पंजाब में कूका आंदोलन के समय किस ब्रिटिश अधिकारी का शासन था? पंजाब में कूका आंदोलन, कूका आंदोलन किसमें ब्रिटिश अधिकारी का शासन कौन था? तो यह हो जाएगा Lord Northbrook, Lord Northbrook. Kuka आंदोलन जो हुआ था यह हुआ था अठारह सौ इकतीस में, अठारह सौ तीस इकतीस में, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अठारह सौ तीस इकतीस में ही स्टार्ट हुआ था कूका आंदोलन, राम सिंह कूका इसका नेतृत्व किया था, पंजाब वाले क्षेत्र में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल गंगाधर तिलक से संबंधित गलत कथनों पर विचार कीजिए। बाल गंगाधर तिलक, इनका जन्म 23 जुलाई अठारह सौ छप्पन को महाराष्ट्र में हुआ था, ऐसे ही दिया गया है। इनके द्वारा अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में दो साप्ताहिक पत्रिका मराठा और केसरी निकाले गए थे। मराठा जो थे यह अंग्रेजी भाषा में थी और केसरी जो थी यह मराठी भाषा में थी। जी हाँ, ऐसे ही दिया गया है। नेक्स्ट है, अठारह सौ तिरानवे में गणपति महोत्सव तथा अठारह सौ पंचानवे में शिवाजी महोत्सव प्रारंभ किया था। जी हाँ, अठारह सौ तिरानवे में गणपति महोत्सव और अठारह सौ पंचानवे में शिवाजी महोत्सव प्रारंभ किया था। उपयुक्त में से कोई नहीं, इसका राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर है ग्यारह, गीता रहस्य इनकी प्रसिद्ध पुस्तिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौरी चौरा कांड से दुखी महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन कब वापस ले लिया था? असहयोग आंदोलन को कब वापस ले लिया था? देखिए, असहयोग आंदोलन प्रारंभ जो हुआ था, यह प्रारंभ हुआ था एक अगस्त, एक अगस्त 1920 को। इसी दिन बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु हुई थी। और चौरी चौरा जो कांड हुआ था यह हुआ था पाँच फरवरी, पाँच फरवरी 1922 को। और असहयोग आंदोलन को वापस लिया गया था ग्यारह फरवरी 1922 को। कहीं कहीं ग्यारह फरवरी दिया रहता है, कहीं कहीं बारह फरवरी दिया रहता है। तो यहाँ पे जो आंसर होना चाहिए, अधिकांश जो बुक में मिलता है बारह फरवरी ही, बारह फरवरी 1922 ही। तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से कोई नहीं होना चाहिए। कहीं कहीं ग्यारह फरवरी दिया हुआ रहता है, मैं भी मानती हूँ, मैं भी देखी हूँ, कई जगह ग्यारह फरवरी लिखा होता है, लेकिन आप लोग ध्यान रखिएगा बारह फरवरी 1922 इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है बारह, अंग्रेज हेनरी कॉटन ने कांग्रेस की अध्यक्षता कब किया था? हेनरी कॉटन ने कांग्रेस की अध्यक्षता कब किया था? यह किया था बम्बई में 1904 में, बम्बई अधिवेशन 1904 में। इंडियन स्ट्रगल पुस्तक को किसने लिखा है? इंडियन स्ट्रगल पुस्तक को किसने लिखा है? यह लिखा है किसने? यह लिखा है सुभाष चंद्र बोस ने, सुभाष चंद्र बोस ने। अठारह सौ इकहत्तर में कौन सी संधि हुई थी? अठारह सौ इकहत्तर में कौन सी संधि हुई थी? अठारह सौ इकहत्तर में हुआ था फ्रैंकफर्ट की संधि, फ्रैंकफर्ट की संधि, ऑप्शन नंबर ए। जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है, यह कथन किसका है? कोई भी चीज़ फ्रांस में होता था, देखते देखते पूरे यूरोप में फैल जाती थी, तो वही पूछा जा रहा है कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है, यह कथन किसका है? यह जो कथन है यह हो जाएगा मेटरनिख का। किसका हो जाएगा? मेटरनिख का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? दर्रा दिया गया है, आई थिंक चांगला दर्रा कहाँ है? तो जम्मू कश्मीर में है चांगला दर्रा, जम्मू कश्मीर। रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में है, बोमडिला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में है, सेला उत्तराखंड, ये गलत है, ऑप्शन नंबर डी जो है यह गलत दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में नहीं सम्मिलित है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में नहीं सम्मिलित है। देखिए राष्ट्रीय राजधानी कौन सा है? तो दिल्ली है। दिल्ली से जो सीमा लगती है, एक तो यूपी का लगता है, यूपी का, दूसरा हरियाणा का। हरियाणा तो तीन तरफ से दिल्ली से घिरा हुआ है, और तीसरा जो राज्य यह है राजस्थान। राजस्थान के दो राज्य जो है दिल्ली से सीमा साझा करते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? हरियाणा का तो होगा ही होगा, पंजाब का भाग या नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी। उत्तर प्रदेश का भाग तो है ही है, और राजस्थान का भाग दो जिले, राजस्थान के दो जिले दिल्ली एनसीआर से जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित जनजातियों में कौन बहुपति विवाह की प्रथा को मानता है? बहुपति विवाह की प्रथा को कौन मानता है? तो यह मानता है टोडा जनजाति। टोडा जनजाति नीलगिरी पर्वत पर निवास करती है, नीलगिरी पर्वत पर निवास करती है। नो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नदियों की लंबाई के अवरोही क्रम में गोदावरी, महानदी, नर्मदा व ताप्ती का सही अनुक्रम कौन सा है? बिल्कुल हूबहू बिहार दरोगा का जो प्रैक्टिस सेट था उसी में यह क्वेश्चन दिया गया था, मैंने करवाया है इसलिए मुझे याद है। नदियों की लंबाई के अवरोही क्रम में गोदावरी, महानदी, नर्मदा व ताप्ती का सही अनुक्रम कौन सा है? यह क्रम कौन सा हो जाएगा? सबसे लंबी नदी गोदावरी ऑप्शन के अकॉर्डिंग, उसके बाद नर्मदा, महानदी और ताप्ती। इसका राइट आंसर होगा option number B. Question number है ट्वेंटी, इस मृदा को सिंचाई की कम आवश्यकता होती है क्योंकि वह नमी रोक कर रखती है, वह कौन सी मिट्टी है? सिंचाई की कम आवश्यकता होती है क्योंकि वह नमी को रोक कर रखती है, वह कौन सी मिट्टी है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा काली मिट्टी। काली मिट्टी जिसे रेगुर मिट्टी कहते हैं, काली कपासी मिट्टी कहते हैं क्योंकि कपास इसमें ज़्यादा उपजाई जाती है। जलोढ़ मिट्टी एक पुरानी होती है, एक नई होती है। नई वाली को क्या कहा जाता है? नई वाली को खादर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? खादर कहा जाता है। और पुरानी वाली को बांगर कहा जाता है। जहाँ हमेशा बाढ़ आए आते हैं, जिस एरिया में बाढ़ ज़्यादा आते हैं वहाँ पे खादर मिट्टी देखने को मिलता है। जहाँ बाढ़ नहीं आते हैं, बहुत दिनों से वहाँ सूखा पड़ रहा था, वहाँ पे बांगर मिट्टी देखने को मिलता है। सर्वाधिक भारत में जलोढ़ मिट्टी ही पाई जाती है, दूसरे नंबर पर लाल मिट्टी पाई जाती है। ये सब ध्यान रखेंगे। काजू के लिए कौन सा मिट्टी इंपॉर्टेंट है? तो यह हो जाएगा लेटराइट मिट्टी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, निम्नलिखित में से कौन चंबल घाटी योजना से संबंधित है? चंबल घाटी योजना से संबंधित कौन सा है बताइएगा। चंबल घाटी पे तो है गांधी सागर बांध, यह तो सही है। आगे दिया गया है जवाहर सागर, यह भी सही है। इसका right answer option number A होना चाहिए। नकदी फसल से सम्मिलित नहीं है। नकदी फसल जिसमें खड़े खड़े पैसा है, बताइएगा। गन्ना तो है ही है, जूट भी है, कपास भी है, जबकि गेहूं जो है यह नकदी फसल में नहीं आता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है, मलाजखंड किस खनिज उत्पादन से संबंधित है? मलाजखंड किस खनिज उत्पादन से संबंधित है? तो यह संबंधित हो जाएगा तांबा से। नाभिकीय शक्ति केंद्र और राज्य दिए गए हैं, देखते हैं कोटा कहाँ है, बिल्कुल है इजी है, कोटा जो राजस्थान में है। तारापुर, तारापुर कहाँ है? क्या हो जाएगा महाराष्ट्र। और काकरापारा, काकरापारा गुजरात और नरोरा उत्तर प्रदेश। एवं फिर से कोटा राजस्थान, तारापुर महाराष्ट्र, काकरापारा गुजरात, नरोरा, उत्तर प्रदेश। इसका राइट आंसर चार, तीन, दो और एक, option number B. Question number है पच्चीस, मिलान करने के लिए दिया है। भारतवर्ष में अधिनियमों के नाम और वर्ष दिए गए हैं। देखिए, वन संरक्षण अधिनियम कब लाया गया? सबसे पहले यही दिया गया है। वन संरक्षण अधिनियम लाया गया था उन्नीस सौ अस्सी में। वन संरक्षण अधिनियम, हाँ सही है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम में लाया गया था कब? वन्य जीव संरक्षण अधिनियम लाया गया था उन्नीस सौ बहत्तर में। हाँ, उन्नीस सौ बहत्तर में लाया गया था वन्य जीव संरक्षण अधिनियम। और वन संरक्षण अधिनियम लाया गया था उन्नीस सौ अस्सी में। मुझे भी कंफ्यूजन हो जाता है, लेकिन यह सही दिया गया है। नेक्स्ट है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर, यह भी सही है। वायु अधिनियम, वायु प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम कब लाया गया? यह लाया गया है नाइनटीन एटी सिक्स में। और जल प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी में। एक बार फिर से देखते हैं, यहाँ से बिहार दरोगा में भी क्वेश्चन आते हैं। वन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब लाया गया था? पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर में। और वायु प्रदूषण निवारण नियंत्रण अधिनियम कब लाया गया? वायु प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम यह लाया गया उन्नीस सौ छियासी में। और जल प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी में। आप लोग भी एक बार मिला लीजिएगा, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। बुक्सा बाघ परियोजना, बुक्सा बाघ परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? किस राज्य में है? तो पश्चिम बंगाल में। बुक्सा बाघ परियोजना पश्चिम बंगाल। निम्नलिखित युगों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है। जी हाँ, सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो बृहस्पति है। सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो बुध है, यह भी सही है। सौर मंडल का सर्वाधिक चमकीला ग्रह कौन सा है? तो शुक्र है, यह भी सही है। सौर मंडल का मंदतम गति वाला ग्रह मंगल है, यह गलत है। ऑप्शन नंबर डी जो हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित समुद्री धाराओं में से कौन हिंद महासागर की धारा नहीं है? अंगुलहास और मोजाम्बिक ये दोनों के दोनों हिंद महासागर की जलधारा है। दक्षिण हिंद महासागर धारा यह भी हिंद महासागर की है, जबकि बेगुला धारा, बेगुला धारा यह ठंडी जलधारा है, ठंडी जलधारा है। और यह जो है अटलांटिक महासागर का, अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा है, ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। भारत के संविधान निर्माताओं ने सातवीं अनुसूची में वर्णित समवर्ती सूची की अवधारणा को ग्रहण किया था। समवर्ती सूची का जिक्र जो किया गया है, हालांकि सभी विषयों की जो जिक्र किया गया है अनुसूची सात में किया गया है, चाहे वो संघ सूची हो, समवर्ती सूची हो या फिर राज्य सूची हो। तो ये समवर्ती सूची जो लिया गया है ना, यह ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। वही संविधान संशोधन कहाँ से लिया गया है? दक्षिण अफ्रीका के संविधान से। क्वेश्चन नंबर देखते हैं तीस, मूल भारतीय संविधान में कितने भाग, अनुच्छेद और अनुसूची थे? यहाँ पे बात हो रही है मूल भारतीय संविधान में, ना कि वर्तमान के अनुसार।
मूल भारतीय संविधान में 22 भाग थे। कितने भाग थे? 22 भाग थे। तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, ना कि तीन सौ नब्बे, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे और आठ अनुसूची थे। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अभी टोटल मिला करके भाग कितने हैं, ए बी सी डी मिलाकर टोटल भाग की संख्या कितनी है, तो यह पच्चीस है। और अनुच्छेदों की संख्या तो लगभग चार सौ से ऊपर में है। और अनुसूची की संख्या कितनी है, तो वर्तमान अनुसूची की संख्या है बारह। कितने अनुसूची हैं? बारह हैं। बारह का ध्यान रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि अब नज़दीक टाइम आ चुका है आप लोग का एग्जाम का। पहली अनुसूची में क्या है, तो संघ एवं राज्य क्षेत्रों का नाम है। दूसरा में क्या है, वेतन है, पहले वेतन ध्यान रखिएगा, पहले वेतन। तीसरा में क्या है, तो शपथ है, पहले वेतन उसके बाद शपथ है। अनुसूची तीन में क्या है, तो शपथ है। चार में क्या है, तो राज्यों के राज्यसभा के सीट, माफ करिएगा, राज्यसभा के सीट का जो जिक्र किया गया है अनुसूची चार में। अनुसूची पाँच में क्या है, तो एस सी एस टी का कुछ प्रावधान किया गया है। अनुसूची छः में क्या है, क्या है बताइएगा अनुसूची छः में, तो पूर्वोत्तर के चार राज्य असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के बारे में कुछ विशेष प्रावधान दिया गया है। साथ में विषयों का बंटवारा है जो कि संघ सूची, समवर्ती सूची, अवशिष्ट सूची, राज्य सूची। जबकि आठ में क्या है, तो बाईस भाषा हैं। और यहाँ ध्यान रखिएगा बाईस भाषा में इंग्लिश और राजस्थानी को शामिल नहीं किया गया है। क्लियर। नौवीं अनुसूची में क्या है, तो दल बदल है, नहीं माफ करिएगा, भूमि सुधार है। भूमि सुधार अनुसूची नौ में है। दस है दस, दस है दस और दस है दल बदल, तो अनुसूची दस में क्या है, तो दल बदल है। ग्यारह में हो जाएगा पंचायती राज और बारह में क्या हो जाएगा, नगर पालिका। एक बार फिर से मैं बता दे रही हूँ, थोड़ा मुझे कंफ्यूजन हो गया। पहला में क्या है, तो संघ एवं राज्य क्षेत्रों का नाम है। दूसरा में है वेतन, तीसरा में है शपथ, चार में है क्या, तो चार में हो जाएगा राज्यसभा का सीट, पाँच में एस सी एस टी का प्रावधान, छः में क्या है, तो पूर्वोत्तर के चार राज्य असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम के एस सी एस टी का कुछ प्रावधान किया गया है। सात में क्या है, सात में विषयों का बंटवारा है। आठ में बाईस भाषा है जिसमें इंग्लिश और राजस्थानी को शामिल नहीं किया गया है। भाग नौ में क्या है, तो भूमि सुधार से संबंधित है। दस में क्या है, तो दस है दस, दस है दल बदल है। ग्यारह में पंचायती राज और बारह में नगर पालिका है। क्लियर। पंचायती राज में टोटल उनतीस विषय हैं और नगर पालिका में टोटल अठारह विषय हैं। तिहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया था, पता होगा, पंचायती राज से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर इकतीस, राज्य पुनर्गठन आयोग ने एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को कितने राज्य तथा कितने संघ राज्य बनाए गए? यहाँ पे है, राज्य पुनर्गठन आयोग ने एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को कितने राज्य तथा कितने संघ राज्य बनाए? फजल अली आयोग के द्वारा चौदह राज्य, कितने राज्य? चौदह राज्य और छह संघ शासित प्रदेश को बनाया गया था। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। राष्ट्र के नीति निर्देशक सिद्धांतों के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है? बताइएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है?
अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा अनुच्छेद क्या हो जाएगा? इक्यावन हो जाएगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए। एक मिनट, कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए, हाँ बिल्कुल राइट आंसर है। डीपीएसपी नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिया गया है? तो आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। किसमें जिक्र किया गया? तो भाग चार में, भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस लेकर के इक्यावन तक। क्वेश्चन नंबर है तैंतीस, राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक नहीं है? क्या आवश्यक नहीं पूछा गया है। पैंतीस वर्ष की आयु होना चाहिए, हाँ होना चाहिए। सांसद चुने जाने की योग्यता रखता हो, जी हाँ सांसद चुने योग जाने की योग्यता रखता हो। देश का नागरिक हो, जी हाँ देश का नागरिक होना चाहिए। पढ़ा लिखा हो यह कोई मायने नहीं रखता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आज का लेवल बहुत ही शानदार है। निम्नलिखित में से किस किस ने भारत के उपराष्ट्रपति का पद संभाला है? किस किस ने भारत के उपराष्ट्रपति का पद संभाला है बताइएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल आज मैं धीरे धीरे करवा रही हूँ क्योंकि मैं अमृतसर चली गई थी, आप लोगों को जैसा कि पता ही चल गया होगा, मैंने शॉर्ट वीडियो डाला था। वहाँ आने के बाद मेरे गले में कुछ प्रॉब्लम हो गई, ठंडा गर्म असर कर गया, इस कारण से मैं आप लोगों को धीरे धीरे करवाने का प्रयास कर रही हूँ। आप लोग को अगर बोरिंग लग रहा होगा तो वीडियो को फास्ट करके फास्ट करके देख सकते हैं। भारत के उपराष्ट्रपति का पद किसने संभाला है यह बताना है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी होगा, मोहम्मद हिदायतुल्ला और शंकर दयाल शर्मा। मोहम्मद हिदायतुल्ला और शंकर दयाल शर्मा, ऑप्शन क्या हो जाएगा बी। ये राष्ट्रपति भी रहे हैं और उपराष्ट्रपति भी रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे संसद को संबोधित करने का अधिकार प्राप्त है? किसे संसद को संबोधित करने का अधिकार प्राप्त है? यह प्राप्त होना चाहिए, यह प्राप्त होना चाहिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए। भारत के महान्यायवादी नियुक्ति कौन करता है? प्रसाद पर्यंत होता है राष्ट्रपति का, राष्ट्रपति का इसको वेतन नहीं दिया जाता है, महान्यायवादी को वेतन नहीं दिया जाता है। खान सर का जो अगर पीडीएफ देखेंगे उसमें ही आप लोग को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुच्छेद छिहत्तर में इसका जिक्र किया गया है। निम्न युगों में से कौन सा युग्म सही नहीं है? राज्य और लोकसभा में स्थान दिया गया है। इसका जो आंसर दिया गया ऑप्शन नंबर बी। आंध्र प्रदेश में लोकसभा में स्थान कितना है? तो बयालीस है। असम में तेरह नहीं दिया गया है। आप लोग कमेंट करके बताइएगा, मुझे नहीं पता है कि असम में लोकसभा में स्थान कितने हैं। आप लोग कमेंट करके बताएंगे असम में लोकसभा की सीट कितनी है। वही पंजाब में है तेरह और पश्चिम बंगाल में कितनी है? बयालीस है। और अपने बिहार में कितने हैं कमेंट करके बताएंगे। लेखानुदान बना है, लेखानुदान बना है। बिहार में लोकसभा का जो सीट है यह हो जाएगा चालीस और राज्यसभा का सीट कितने हो जाएंगे? सोलह हो जाएंगे। लेखानुदान बना है, लेखानुदान जो बना है बजट पारित लंबित होने के कारण निधि आवंटन हेतु, बजट पारित लंबित होने के कारण निधि आवंटन हेतु। निम्नलिखित में से किसे, निम्नलिखित में से किस समिति में राज्यसभा का प्रतिनिधित्व नहीं होता है? राज्यसभा का प्रतिनिधित्व नहीं होता है, मैंने कई बार बताया है। यह हो जाएगा कौन सा समिति? प्राकलन समिति। अब ऑप्शन में तो प्राकलन समिति तो है नहीं, अब ऑप्शन के अकॉर्डिंग इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो हो जाएगा आकलन समिति। प्राकलन को ही आकलन समिति कहा जाता है। प्राकलन समिति की स्थापना 1950 में किया गया था। टोटल सदस्य कितने होते हैं? तो तीस होते हैं, और तीसों के तीसों होते हैं कहाँ से? तो लोकसभा से होते हैं, ना कि राज्यसभा से। क्लियर। वही लोक लेखा समिति जिसकी स्थापना सबसे पुरानी समिति है, 1919 भारत शासन अधिनियम 1919 के द्वारा 1921 में इसकी स्थापना की गई थी। इसमें टोटल सदस्य जो है यह बाईस हैं, पंद्रह जो होते हैं यह लोकसभा से होते हैं और सात जो होते हैं यह राज्यसभा से होते हैं। सात कहाँ से होते हैं? राज्यसभा से होते हैं। वही सार्वजनिक उपक्रम समिति में भी कितने सदस्य होते हैं? तो बाईस होते हैं। क्वेश्चन नंबर है उनचालीस, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? खेती दिया गया है और खेती का नामकरण दिया गया है। हालांकि मैंने इसे बोर्ड पर आप लोग को बताया भी है। फूलों की खेती फ्लोरिकल्चर कहलाता है, फसलों की खेती एग्रोनॉमी कहलाता है, सब्जियों की खेती हॉर्टिकल्चर हॉर्टिकल्चर कहलाता है, फलों की खेती फलों की खेती पोमोलॉजी कहलाता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, सब्जियों की खेती हॉर्टिकल्चर नहीं कहलाता है, हॉर्टिकल्चर बागवानी, बागवानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध निम्नलिखित का उदाहरण है। दूध जो है किसका उदाहरण है? तो यह हो जाएगा इमलसन का, पायस का, पायस का इमलसन का उदाहरण। तारे आकाश में वास्तव में जितनी ऊंचाई पर होते हैं वे उसे अधिक ऊंचाई पर प्रतीत होते हैं। इसकी व्याख्या किसके द्वारा की जा सकती है? देखिए ये जो उदाहरण हो जाएगा यह हो जाएगा प्रकाश के अपवर्तन का, प्रकाश के अपवर्तन का। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। जैसे कि सिक्का को थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ प्रतीत होना, अपने पैर को अगर पानी में डालेंगे तो पैर हल्का ऊपर उठा हुआ दिखाई देगा, छड़ी को पानी में डालेंगे तो तिरछा नजर आएगा। ये सब किसके कारण होता है? तो यह अपवर्तन के कारण होता है। क्वेश्चन नंबर है बयालीस, उत्तोलक जिसका यांत्रिक लाभ एक से बड़ा, एक से छोटा तथा एक के बराबर होता है वह कौन सा श्रेणी में आता है? उत्तोलक जिसका यांत्रिक लाभ एक से बड़ा, एक से छोटा तथा एक के बराबर होता है वह कौन सा हो जाएगा? यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रथम श्रेणी। किसी वस्तु का विद्युत आवेश की उपस्थिति का पता लगाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? किसका उपयोग करते हैं? यह हो जाएगा इलेक्ट्रोस्कोप का। देखिएगा आप लोग साइंस के प्रश्न को, जहां मिस्टेक होता है तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा। पेंडुलम घड़ी का आविष्कार किसने किया था? पेंडुलम घड़ी का आविष्कार किसने किया था? क्रिश्चियन ह्यूगेंस ने। क्रिश्चियन ह्यूगेंस ने। किसी व्यक्ति द्वारा अपना पूर्ण प्रतिबिंब देखने हेतु समतल दर्पण की न्यूनतम लंबाई कितनी होनी चाहिए? तो व्यक्ति की लंबाई की आधी होनी चाहिए। बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सी गैस हास्य गैस के रूप में लोकप्रिय है? हास्य gas nitrous oxide, option number C. निम्नलिखित नोबल गैसों में से कौन सी वायु में नहीं पाई जाती है? देखिए हीलियम पाया जाता है, कमोवेश ऑर्गन भी आर्गन भी कमोबेश पाया जाता है, नियॉन भी, जबकि रेडॉन नहीं पाया जाता है। रेडॉन की जो उत्पत्ति होता है किसके समय? जब भूकंप आता है, जब भूकंप आता है, एक मिनट, जब भूकंप आता है तब रेडॉन गैस उत्पन्न होता है। क्रायोलाइट किसके निष्कर्षण में प्रयुक्त होता है? क्रायोलाइट किसके निष्कर्षण में प्रयुक्त होता है? क्या होता है? एल्युमिनियम। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान अवस्थित है। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान अवस्थित है, कहाँ अवस्थित है? तो नागपुर में। यू आर एल का विस्तृत रूप है। यू आर एल का विस्तृत रूप कौन सा हो जाएगा? Uniform resource locator, uniform resource locator. निम्नलिखित में से कौन सी मात्रा और उसकी एसआई इकाई सही रूप में सुमेलित नहीं है? एसआई मात्रक जो है सुमेलित नहीं है, किसका नहीं है? फ्रीक्वेंसी हर्ट्ज का हो जाएगा। मैग्नेटिक फ्लक्स का, फ्लक्स का टेस्ला, मैग्नेटिक फ्लक्स टेस्ला, यह गलत लग रहा है। प्रेशर पास्कल दाब का हो जाएगा पास्कल। इलेक्ट्रिक कंडक्टेंस सीमेंस। अभिकेंद्र बल सदैव कार्य करता है। अभिकेंद्र बल सदैव कार्य करता है। यह सदैव कार्य करता है केंद्र की ओर त्रिज्या के अनुदिश, केंद्र की ओर त्रिज्या के अनुदिश। केल्विन मान से मानव शरीर का सामान्य ताप है। केल्विन मान से मानव शरीर का सामान्य ताप हो जाएगा, कितना होगा? यह हो जाएगा 310। नीति त्रिकोष्ठीय हृदय पाया जाता है। चार कोष्ठीय तो हम लोग में पाया जाता है, त्रिकोष्ठीय किसमें पाया जाता है? तो उभयचरों में, उभयचरों में। गोल्डन चावल एक प्रचुर स्रोत है, फिलीपींस ने मान्यता दे दिया है। इसमें विटामिन ए ज़्यादा होता है, ऑप्शन नंबर ए। और आप लोग को पता होगा विटामिन बी और विटामिन सी ये दोनों के दोनों किसमें घुलनशील हैं? जल में। वही ए डी ई के, जिसे हम एक ट्रिक बताए थे कीड़ा, ये जो है वसा में घुलनशील विटामिन है। कशेरुक रज्जु स्पाइनल कॉर्ड में कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? तंत्रिका निकलती है स्पाइनल कॉर्ड में कितनी तो निकलती है कितनी? तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इकतीस। शरीर में निम्न से कौन सा संक्रमण से हमारी रक्षा करता है? संक्रमण से कौन सा रक्षा करता है? तो W B C. Question number fifty eight, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? मानव की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत। लोहे की वस्तुओं में जंग क्या बनने से लग जाती है? लोहे की वस्तुओं में जंग क्या बनने से लग जाती है? फेरस और फेरिक हाइड्रोक्लो हाइड्रोक्साइड का मिश्रण, फेरस और फेरिक हाइड्रोक्साइड का मिश्रण। निम्नलिखित में से कौन से सूक्ष्मजीव जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग होते हैं? कौन से सूक्ष्मजीव जैव उर्वरक रूप में प्रयोग होते हैं? साइनोबैक्टीरिया। ईस्ट और मशरूम क्या है? ईस्ट और मशरूम जो हो जाएगा यह क्या हो जाएगा? यह होगा फफूंद, फंगी हो जाएगा। पुस्तक दी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसने लिखी है? दी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक किसने लिखी है? तो लिखी है डार्विन ने। सर्वाधिक कठोर तत्व निम्न में से कौन सा है? सर्वाधिक कठोर तत्व कौन सा है? तो हो जाएगा हीरा।
सिक्सटी फोर नंबर प्रश्न का आंसर जो दिया गया है ऑप्शन नंबर ए दिया गया आइसोटोन, आप लोग मिला लीजिएगा। वर्ष 1945 में नागासाकी में गिराए गए बमों में कौन सा विस्फोटक प्रयुक्त किया गया था? पहली बार 6 अगस्त 1945 को गिराया गया था हिरोशिमा पर, 9 अगस्त 1945 को नागासाकी पर। लिटिल और फैटमैन, जिसका नाम था लिटिल मैन पहली बार और फैटमैन दूसरी बार गिराया गया था। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C plutonium, plutonium का प्रयोग किया गया था। निम्नलिखित में केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान यह कहाँ है? तो यह जलगोड़ा में, जलगोड़ा में। निम्नलिखित में से यामिनी कृष्णमूर्ति किस शास्त्रीय नृत्य की कलाकार है? यामिनी कृष्णमूर्ति किस शास्त्रीय नृत्य की कलाकार हो जाएगा? या कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी शास्त्रीय नृत्य कहाँ का है? तो यह आंध्र प्रदेश का है, आंध्र प्रदेश का। मणिपुरी मणिपुर का, कथक उत्तर प्रदेश का, कथकली केरल का, मोहिनीअट्टम केरल का, भरतनाट्यम तमिलनाडु का आठ शास्त्रीय नृत्य। गुलजारी लाल नंदा के समाधि स्थल कहाँ स्थित है? गुलजारी लाल नंदा, इनका समाधि स्थल नारायण घाट, नारायण घाट दिया गया है। भारत कोकिला के उपनाम से किसे जाना जाता है? भारत कोकिला किन्हें कहा जाता है? सरोजिनी नायडू को कहा जाता है। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कब से दिया जाता है? अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कब से दिया जाता है? तो यह दिया जाता है 1969 से, जबकि 1901 से देना प्रारंभ किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? पुस्तक और इसके लेखक दिए गए हैं। नेचुरल हिस्ट्री के लेखक कौन है? तो प्लिनी है। कादम्बरी के बाणभट्ट हो जाएंगे। हर्षचरित और कादम्बरी बाणभट्ट की पुस्तक है। 49 डेज अमृता प्रीतम, परिमल, खुशवंत सिंह। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह जो है गलत दिया गया है। राष्ट्रीय विधि दिवस, कानून दिवस कब मनाया जाता है? 26 नवंबर को। यूपीएससी की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? यूपीएससी की पहली महिला अध्यक्ष Rose Million Mathew, Rose Million Mathew. निम्नलिखित में दोहा किस देश की राजधानी है? दोहा किसकी राजधानी है? तो यह कतर की। देश में पहली बार दूरदर्शन में रंगीन कार्यक्रमों का प्रसारण कब किया गया? दूरदर्शन में रंगीन कार्यक्रम का प्रसारण कब किया गया? यह किया गया 15 अगस्त 1987 में। ऑप्शन नंबर सी दिया गया है। एक रिक्वेस्ट है छोटा सा आप लोग को, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को क्लिक कर लें और यह वीडियो अगर पसंद आता है तो इसे लाइक करना ना भूलें। चलिए बीच में आप लोग को डिस्टर्ब हमने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76, यूनेस्को की घोषणा के अनुसार कौन सा देश जुलाई में फिर से यूनेस्को में शामिल होगा? कौन सा शामिल होगा? तो यह हो जाएगा कौन सा? अमेरिका। अमेरिका। हाल ही में प्रकाशित पुस्तकों के संबंध में कौन सुमेलित है? हाल ही में प्रकाशित पुस्तकों के संबंध में कौन सुमेलित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी जो है सुमेलित दिया गया है। The golden years the many joy of living a good long life, यह रस्किन बॉन्ड की एक पुस्तक है। Supreme court on commercial arbitration यह डॉक्टर मनोज कुमार की पुस्तक है। आप लोग देख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में पीरा कुफर सुरंग का उद्घाटन किया? पीरा कुफर सुरंग का उद्घाटन कहाँ किया गया? जम्मू कश्मीर। पशुओं के लिए देश की पहली in vitro fertilization mobile unit की शुरुआत किस राज्य के अमरेली में की गई है?
यह की गई वो गुजरात, ऑप्शन नंबर सी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस राज्य में डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान का उद्घाटन किया गया? क्या किया गया? पश्चिम बंगाल में। अब यहाँ से मैथ और रीजनिंग, हिंदी, इंग्लिश का प्रश्न देखने को मिलेगा। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इक्यासी का प्रश्न का आंसर। आप लोग वीडियो को पॉज करके देख लीजिएगा। 82 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 83 का हो जाएगा बी, 84 नंबर, 84 का आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 85 नंबर, इसका right answer option number B दिया गया है। हालांकि मैंने सॉल्व नहीं किया है, आप लोग सॉल्व करके ही आंसर को मिलाया करिएगा। क्वेश्चन नंबर 86 देख लीजिए, 86 का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बी। 87 का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा, सी दिया गया है। 88 का आंसर जो दिया गया है, 88 का ऑप्शन नंबर सी, 89 का, 88 का सी, 89 का ऑप्शन नंबर डी। 90 नंबर प्रश्न ट्रिकोमेट्री से दिया गया है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है इंग्लिश से, select the most appropriate word for the given group of words. 91 का answer option number A, choose the word that is opposite in meaning to the given word. 92 का आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा, इंक्लाइनेड। 93 इसका right answer option number A. 94 का आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, select the most appropriate synonym of the given word. Advantage 95 इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी दिया गया है। उपसर्ग का प्रयोग होता है शब्द के अंत में, शब्द के अंत में, शब्द के आदि में, आदि में। देखिए हम लोग इसे टिक कर सकते हैं शब्द के अंत में, लेकिन इसका जो आंसर दिया गया है शब्द के आदि में। हिंदी इजी होता है लेकिन फिर भी क्वेश्चन का आंसर जो है गलत हो जाता है, इसलिए आप लोग ध्यान दीजिएगा हिंदी पे भी। लड़का पेड़ से गिरा, आई मीन अलगाव का बोध हो रहा है, अलग हो रहा है, तो कौन सा कारक हो जाएगा? तो हो जाएगा अपादान कारक। कर्ता ने कर्म को करण से, करण से, करण में भी से आ रहा है, लेकिन अपादान से, अपादान जो है ना वो अलग होने का भाव प्रकट कर रहा है। महेंद्र का सही संधि विच्छेद क्या होगा? मही प्लस इंद्र। महेंद्र का क्या होगा? महा प्लस इंद्र, महा plus Indra. Option number A दिया गया है। बारह सिंगा शब्द में समास है, तो हो जाएगा बहुव्रीहि समास। इनमें से किस शब्द का पर्यायवाची गलत है? ऑप्शन नंबर डी का जो है पर्यायवाची गलत दिया गया है, जबकि कमल का जलज, पंकज, सरोज, वही पुष्प का कुसुम, फूल, सुमन, सरस्वती का गिरा, भारती और वाणी हो जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप यह क्लास आप लोगों को पसंद होगा। 100 क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन आप लोग को सही हुआ आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे। अगर ये वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक करें। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।